नमस्कार दोस्तों, E-MEDIA Web and App के वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज आप जैसा कि थंबनेल में देखकर समझ गए होंगे कि आपको इस वीडियो में सिखा रहे हैं कि किस तरीके से आप कोई पोस्ट अगर अपने पोर्टल के ऊपर लगाते हैं तो उसमें कोई स्पेशल पैराग्राफ है या कुछ स्पेशल लाइन है या किसी का वर्जन है। जैसे अगर आप रिपोर्टिंग करते हैं और कोई विशेष व्यक्ति कोई स्पेशल कुछ बात कहता है तो उस बात को आपको हाईलाइटेड दिखाना है, तो उसके दो तीन ऑप्शन होते हैं, जिसमें एक तो जैसे आप उस कल, पर्टिकुलर लाइन को आप हाईलाइट कर सकते हैं, मतलब उसका कलर कुछ अलग चेंज कर सकते हैं। दूसरी चीज़, आप उसे इटैलिक या बोल्ड कर सकते हैं। इटैलिक मीन्स उतने उतने लाइंस को सिलेक्ट करके आप उसकी डिज़ाइन थोड़ी सी वो हल्की सी टेढ़ी हो जाती है तो उसको इटैलिक बोलते हैं, इटैलिक फ़ॉन्ट में हो जाता है। उस टेक्स्ट को बोल्ड कर सकते हैं, कलर कर सकते हैं। पर उसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि एक अलग स्पेशल सेक्शन दिखे कि अगर किसी का आपने वर्जन लगाया है, किसी की बाइट लगाई है, तो आप उसको अलग से दिखाना चाहते हैं, तो वो डिज़ाइन कैसे होगा आज इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। आज मैं आपको मोबाइल व्यू में दिखा रहा हूँ कि किस तरीके से आप मोबाइल व्यू में वो, मतलब अगर कुछ लोग जो मोबाइल से एडिट करते हैं, जैसा कि मैं हर बार बताता हूँ, सबसे बेनिफिशियल और सबसे सेफ होता है कंप्यूटर या लैपटॉप की मदद से पोस्ट लगाना। पर कई ऐसे लोग हैं जो मोबाइल की सहायता से पोस्ट ल-, मोबाइल उनके पास है या कुछ ऐसे कारण है, वो अधिकतर मोबाइल से न्यूज़ लगाते हैं। उसके भी कई सारी बातें मैं बता चुका हूँ। मोबाइल से अगर न्यूज़ लगाते हैं, किन किन सावधानियों का ध्यान रखना चाहिए, क्या क्या चीज़ें करना चाहिए, कौन कौन से एप्लीकेशन इंस्टॉल करके रखना चाहिए। अगर आप बोलेंगे तो इस पर एक सेपरेट वीडियो और फिर से बना दूंगा कि मोबाइल सिक्योरिटी का किस तरीके से ध्यान रखें। चलिए आज बात कर लेते हैं कि अभी जैसा आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि एक पैराग्राफ है जो काफ़ी अलग दिख रहा है, काफ़ी सुंदर दिख रहा है और एक स्पेशल बाइट के रूप में एक अलग ही वो उभर कर सामने आ रहा है। इस तरीके से अगर आपको अपने पोर्टल के डिस्क्रिप्शन में जहाँ पे न्यूज़ लगाई जाती है, वहाँ पे पोस्ट के डिस्क्रिप्शन में वहाँ पे आप इसे कैसे ऐड कर सकते हैं। चलिए चलते हैं हम हमारे एडमिन पैनल पर। देखिए दोस्तों, एक नई न्यूज़ के टैब में हम आ गए हैं, एक नई न्यूज़ लगा रहे हैं। तो सबसे पहले आप अपना यहाँ पर टाइटल डाल लेते हैं, जो भी आपका टाइटल है। दूसरा आ जाता है आप जो भी डिस्क्रिप्शन डाल लेते हैं। अब दोस्तों जैसे डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, ये देखिए कुछ भी मैंने अगर डिस्क्रिप्शन यहाँ डाल लिया, अभी मैं कुछ भी टाइप कर देता हूँ यहाँ पर, आपको सिर्फ समझाने के लिए सिखा रहे हैं कि किस तरीके से ये एक स्पेशल वर्जन का बॉक्स आपको बनाना होता है।
तो दोस्तों ये जिस तरीके से ये बॉक्स बन रहे हैं, तो अब दे, देखिए दोस्तों, आप मान लीजिए ये न्यूज़ है। अब इस न्यूज़ में ये बीच की जो दो लाइनें हैं मुझे इन्हें हाईलाइट करना है। तो हमें क्या करना होगा, इन लाइन्स को सिलेक्ट कर लीजिए और सिलेक्ट करने के बाद में दोस्तों देखिए ऊपर जो आपको ये टूल बार मिलते हैं, इन टूल बार में आप आपको एक इन्वर्टेड कॉमा भी मिलता है। इन्वर्टेड कॉमा दिख रहे हैं दोस्तों, दो कॉमा बने हुए हैं, आप इन पे क्लिक कर लीजिए। अब देखिए इन पे क्लिक करने के बाद क्या हुआ, जो ये आपके बीच के जितने भी टेक्स्ट है ये सेंटर में आ गए हैं और थोड़ी इनकी साइज कंप्रेस हो गई है। अभी आपको यहाँ पर कुछ लुक या व्यू दिख नहीं रहा है, फिर भी आप इसमें ये कर सकते हैं। देखिए अभी इतना एरिया सिलेक्टेड है तो आप इसका कलर चेंज कर सकते हैं। जैसे मैं इसका कलर रेड कर देता हूँ, इसको बोल्ड कर देता हूँ और थोड़ा सा इटैलिक भी कर देता हूँ। देखिए दोस्तों इस तरीके से मैंने इसमें बोल्ड, इटैलिक और कलर भी कर दिया है और उसको सिलेक्ट करके इन्वर्टेड कॉमा कर लिया है। अब मैं इसे सेव करता हूँ। देखिए दोस्तों पब्लिश कर दिया है मैंने, और पब्लिश करने के बाद में मैं देखिए अभी ये पब्लिश हो रहा है, प्रोसेस में है, और जैसे ये पब्लिश हो गया है देखिए दोस्तों, तो मैं इसका एक व्यू देखता हूँ कि इसका व्यू कैसा निकल के आता है और हमें कैसा दिखाई देता है। तो इसे एक नए टैब में दोस्तों ओपन कर रहा हूँ। तो इसे एक हम नए टैब में जैसे ही देखते हैं कि इसका व्यू किस तरह से हमें दिख रहा है। तो देखिए दोस्तों इसका व्यू ये देखिए, ये आप देखिए इसमें कि बीच का जो पैराग्राफ है कितना अलग ही हाईलाइट हो गया, इन्वर्टेड कॉमा के बीच में सुंदर हो गया है और उभर के सामने आ रहा है। तो अगर आप भी अपने किसी न्यूज़ पोस्ट के अंदर इस तरीके का बॉक्स बनाना चाहते हैं तो इस, इस तरीके से आप लाइंस को सिलेक्ट कर लीजिए और लाइंस को सिलेक्ट करने के बाद में आप इन्वर्टेड कॉमा में उसे ऐड कर दीजिए। तो दोस्तों यही है, आपको ये आई होप समझ में आया होगा और आप भी इसका यूज़ करेंगे, आपके पोस्ट को और सुंदर बनाएंगे। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।